पत्ता गोभी की सब्ज़ी को अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो हर कोई आपकी सब्ज़ी का दीवाना हो जाएगा, आपकी कुकिंग का फ़ैन हो जाएगा। ये सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि जो पत्ता गोभी पसंद नहीं करते ना, वो भी इसे खाना पसंद करेंगे। और ये बिल्कुल हलवाइयों के तरीके से मैंने बनाई है, जैसे शादियों में बनती है। खाने में इतनी गज़ब लगती है कि चाहे चावल से खा लो तो चाहे रोटी से खा लो। अब देखिए मैंने आधा किलो पत्ता गोभी को एकदम बारीक लंबा लंबा काट लिया है। पत्ता गोभी को आप कैसे भी मर्ज़ी काट सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर एकदम पतला और लंबा काटेंगे तो सब्ज़ी जो होती है ना, खाने में ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो जितना पतला और लंबा आप गोभी को काट सकते हैं काट लीजिए और गोभी को अच्छे से वॉश कर लेंगे। हो सके तो उसे थोड़ी सी देर टॉवल पे सुखा लीजिए, उससे जो पत्ता गोभी का पानी है वो सारा रिमूव हो जाएगा। अब एक पैन में मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। इसी सरसों के तेल में पत्ता गोभी को बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छी बनेगी। और नमक डाल के तेल को फाड़ लिया है। सरसों का तेल धुआं आने तक गर्म हो जाएगा तो उसकी जो ओडर होती है वो कम हो जाएगी और नमक डालने से टेस्ट और इन्हांस होता है। एक चम्मच जीरा डाल दिया और गैस का फ्लेम बंद करके इसमें बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे। तेल को थोड़ा ठंडा करने के लिए एक चम्मच डालेंगे सौंफ, जो कि बहुत ज़रूरी है सब्ज़ी में, और अजवाइन वन फोर्थ टीस्पून जो पत्ता गोभी में डलती ही है, और वन फोर्थ टीस्पून इसमें डालेंगे हींग असफटीडा, और आधी चम्मच के आसपास इसमें डाला मैंने हल्दी का। और पत्ता गोभी देखिए सारी की सारी हम इसमें मिला देंगे। अब गैस मैंने बंद कर दिया था क्योंकि सरसों का तेल जो होता है ना, जब बहुत तेज़ गर्म हो जाता है तो आप गैस का फ्लेम बंद करके ही उसमें मसाले डालें, नहीं तो आपके मसाले एकदम जल जाएंगे, ब्राउन हो जाएंगे। अब आपको यहाँ पे करना ये है कि हम काफ़ी मसाले मिला चुके हैं ऑलरेडी, तो पत्ता गोभी में पहले सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम तेज़ करके गैस चालू कर लेंगे और पत्ता गोभी को थोड़ा सा मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे जो पत्ता गोभी होती है ना, वो देखना अभी साइज़ में बिल्कुल रिड्यूस हो जाएगी। आपने आधा किलो पत्ता गोभी बना रहे हैं जो कि करीब तीन से चार लोगों के लिए सफिशिएंट होती है अगर आप दाल के साथ बना रहे हैं तो। तो देखिए जो पत्ता गोभी है, जैसे जैसे मैं चला रही हूँ दो से तीन मिनट में ही पत्ता गोभी रिड्यूस होना शुरू हो गई है अपने साइज़ में। ये देखिए जो पत्ता गोभी है वो कितनी रिड्यूस हो गई है साइज़ में। अब ये जो पत्ता गोभी है इसका जो पानी है, जैसे जैसे ये गर्म होगी तेज़ आंच पे पानी इसका रिलीज़ होने लग जाएगा और ये थोड़ी सी डिहाइड्रेट होने लग जाएगी। पत्ता गोभी का पानी जो मॉइस्चर है वो एवेपोरेट हो जाएगा। One teaspoon dry coriander powder, सूखा धनिया का पाउडर हम इसमें मिलाएंगे करीब डेढ़ चम्मच।
और इसमें डाला दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, जो कि रंग के लिए होती है, तीखापन बिल्कुल नहीं होता है इसमें। आधी चम्मच मैंने डाला चाट मसाला, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, रेसिपी बता चुकी हूँ। और एक चम्मच भर के रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर और गरम मसाला वन फोर्थ टीस्पून इसमें मैंने मिलाया और नमक स्वाद अनुसार। ये सारे के सारे मसाले मिलाने के साथ साथ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया, जिसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, और आधा कप Cooked Tomato Paste, जिसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और चीरा लगी हुई दो हरी मिर्चें और एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक का, जिसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है इसमें। आम तौर पे हरी सब्जियों में प्याज और लहसुन नहीं मिलाया जाता है, क्योंकि हरी सब्ज़ी के अंदर उसका अपना एक स्वाद होता है। प्याज लहसुन मिलाने से हरी सब्ज़ी का स्वाद आप एंजॉय नहीं कर पाएंगे, क्योंकि प्याज लहसुन जो होता है ना, उनका अपना ही टेस्ट होता है, वो डोमिनेट करेगा। इसलिए इस सब्ज़ी को बिना प्याज लहसुन के इसी तरीके से बनाइए जिस तरीके से मैं बना रही हूँ, तब जाके आपकी सब्ज़ी घर में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। ये देखिए, पत्ता गोभी की सब्ज़ी को अच्छे से मसालों के साथ मैंने मिक्स कर लिया है और इस सब्ज़ी को अब हम ढक के कुक करेंगे। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और पत्ता गोभी को कुक होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब डिपेंड करता है कि पत्ता गोभी कितनी फ्रेश है, कितनी कच्ची है, ताज़ी है। मार्केट में हर तरह की, की मिलती है। जो ज़्यादा पुरानी होती है उसे पकने में ज़्यादा टाइम लगता है। जो फ्रेश सब्जी होती है, कच्ची होती है, छोटी होती है साइज़ में, हरे रंग की होती है डार्क, वो जल्दी पक जाती है। तो कोशिश करिए कि डार्क हरे रंग की ताज़ा पत्ता गोभी आप लेकर आएँ, जिसमें पानी की क्वांटिटी ज़्यादा होती है और बनके वो जल्दी तैयार होती है और स्वाद उसमें ज़्यादा होता है। देखिए, सारे मसाले पत्ता गोभी के मिक्स हो चुके हैं। अब हम ये करेंगे कि थोड़ा सा अगर आप चाहें तो इसमें पानी मिला सकते हैं और ढक के आपको पत्ता गोभी को पकाना है एकदम स्लो फ्लेम पर। तो पत्ता गोभी जो होती है ना, थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेती है, छः से सात मिनट लगते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, पत्ता गोभी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है कि ये कितने टाइम में बनेगी। अब पत्ता गोभी अगर ज़्यादा जाड़ी है तो उसमें थोड़ा सा आधा कप गरम गरम तेज़ उबलता हुआ पानी डाल दीजिए, जिससे कि मसालों के साथ पत्ता गोभी अच्छे से मिक्स हो जाए और जल्दी पक जाए। नहीं तो पत्ता गोभी आपकी जल भी सकती है पानी की कमी की वजह से, क्योंकि पकने में इसको लगता है टाइम। तो पानी जो होता है वो भी डिपेंड करता है पत्ता गोभी की क्वालिटी पे। आप देख लीजिए, अगर पत्ता गोभी आप कढ़ाई में देख रहे हैं कि ड्राई हो गई है तो उसमें पानी मिला के ढक के पकाएंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी ये बनती है। तेल छोड़ने तक हम इसे ढक के अच्छे से पकाएंगे। देखिए, बिल्कुल भाप न निकले, आराम से इसे ढक के पका लीजिए। पत्ता गोभी ऑलमोस्ट देखिए बन के तैयार हो चुकी है।
बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, चावल के साथ बहुत अच्छी लगती है, पूड़ी, रोटी, पराठा किसी के भी साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। बीच बीच में मैं चलाती जा रही हूँ, नहीं तो पत्ता गोभी स्टिक हो सकती है पानी की कमी की वजह से। तो जैसा मैंने आपको बताया, पानी इसका एडजस्ट करते जाइए और पत्ता गोभी जो है ना बहुत अच्छे से पकनी चाहिए, ज़रा से भी हल्की से भी अगर कच्ची होगी तो खाने में स्वाद नहीं लगेगी। तो जितना अच्छा आप इसे कुक करेंगे ना, जितना अच्छा आप इसे सॉफ्ट करेंगे, पकाएंगे, सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी बनेगी। तो देखिए पत्ता गोभी की जो सब्ज़ी है बन के तैयार है। बारीक कटे हुए धनिए से तीसरी बार देखिए मैं इसे गार्निश कर रही हूँ और इसे आप दाल चावल के साथ, रोटी के साथ सर्व कीजिए, हर कोई आपकी तारीफ़ करेगा। एक बार तो इस सब्ज़ी को घर में बना के देखिएगा, आप खुद मेरी तारीफ़ करेंगे कि मैंने बहुत अच्छी सब्ज़ी आपको बताई है। चाहे तो इसमें आप उबला हुआ मटर और आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बनाकर देखिए बिना आलू और मटर के ये बहुत अच्छी लगती है। पत्ता गोभी बहुत सारे तरीक़ों से आप बना सकते हैं, बाकी तरीके भी मैं आपके साथ जल्दी ही इस चैनल पे शेयर करूंगी। बहुत सारे तरीक़ों से पत्ता गोभी बनाई जाती है। आपकी और भी कोई सजेशंस हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye.